तो शुरू करते हैं Animetime का लेकर। जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि ये जो चारों बंदे थे, यानी वो ग्रीन रोब मैन और बाकी इसके तीन साथी, अब ये लिंग डोंग पर अटैक करने जाते हैं। तभी बीच में कोई बंदा आ जाता है और वो हंस रहा था, खास करके समसारा पिल्स को देख करके वो भी काफ़ी खुश था। अब आगे, अब वो ग्रीन क्लॉथ मैन और बाकी सभी लोग भी इस बंदे को देखते हैं और एक साथ चिल्लाते हैं, वॉयलेंट वुल्फ टियान जेन आप। लिंगडोंग भी ये नाम सुनकर ये समझ जाता है। ये भी इस बंदे का नाम सुन रखा था कि नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में टॉप फोर लोग हैं, उनमें एक है अपना डेमन स्पीयर लियू बाई, जिससे कि ये मिल चुका है। फिर आता है एक माउंटेन शैटरिंग एक्स जियान शान, एक और है बीस्ट फिस्ट मोशो, और लास्ट यही है वॉयलेंट वुल्फ टियानजेन। ये रैंकिंग नहीं है कोई, इनका लेवल मतलब आसपास ही होगा। और कहा जाता है ये जो टियानजेन है काफ़ी फियर्स बंदा है, लियू बाई के टक्कर का बंदा है। सभी को मालूम था कि टियानजेन हंस तो रहा है, पर ये ऐसा है नहीं, मतलब फ्रेंडली बंदा बिल्कुल भी नहीं है। अब टियानजेन देखता है लिंगडोंग की तरफ और कहता है तुम शायद लिंगडोंग हो, है ना? मैंने सुना है कि लियू बाई भी तुम्हारे बारे में काफ़ी ऊपर सोचता है। लिंगडोंग हंसता और कहता है लियू बाई से तो मैं एक ही बार मिला हूँ, तो मुझे नहीं पता वो क्या सोचता है। टियानजिन शायद टू स्टार निर्वाणा के पीक पर था और थोड़ी समय में थ्री स्टार निर्वाणा पर जा सकता था। टियानजिन जब देखता है कि लिंगडोंग काम है तो ये भी समझ जाता है ये बंदा है कुछ तो। अब कई सारे लोग भी इस समय आ चुके थे, सबकी नज़र समसारा पिल पर थी, पर टियानजिन को देखे देखकर ये सभी शांत हो गए थे। टियानजिन देखता है सबको और कहता है कि मुझे ये समसारा पिल चाहिए, उम्मीद करता हूँ सब मेरी बात से सहमत होंगे। वो ग्रीन क्लॉथ मैन या कोई भी हो, ये कुछ बोलते नहीं है, अंदर से निराश थे पर बोल नहीं सकते थे। पर इनमें से एक कहता है कि सबसे पहले लिंगडोंग आया था तो आप उसी से पूछ लो। टियानजिन कहता है ब्रदर लिंगडोंग, उम्मीद करता हूँ तुम्हें भी कोई तकलीफ नहीं होगा। ये सुनते ही लिंगडोंग कहता है मुझे वैसे भी ये समसारा पिल चाहिए, अब ये डिपेंड करेगा किसका कितना स्ट्रेंथ है। ये सुन के सभी लोग हंसने लगते हैं। ग्रीन क्लॉथ मैन काफी खुश होता है कि लिंगडोंग ऐसे बोल रहा है तो टियानजिन अब इसे छोड़ेगा नहीं। टियानजिन का हाथ एकदम अब गुस्से के मारे कांपने लगा था कि मेरे सामने तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो। टियानजिन अपना ऑरा रिलीज करता है। अब लिंगडोंग भी तैयार हो जाता है और इसका ऑरा इस समय सच में टियानजिन का वायलेंट वुल्फ के समान लग रहा था। और इस समय ये ज्ञान भी देना शुरू कर दिया था कि लिंगडोंग मुझे मालूम है तुमसे वीक हो, पर मैं जब किसी से फाइट करता हूँ तो बिल्कुल भी उसे बख्शता नहीं हूँ। उम्मीद है तुम तैयार हो गए। और ये तुरंत एक powerful punch thousand wolves army breaking fist Lingdong की तरफ लॉन्च कर देता है। और इस अटैक को देख करके सभी लोग का चेहरा बदल जाता है। अब इस समय एक ऐसा हो रहा है जिसमें मतलब वुल्फ्स का शेडो मिक्स हो लिंगडोंग की तरफ बढ़ रहा था। लिंगडोंग भी इस समय सीरियस हो गया था। ये अपने युवान पावर, मेंटल एनर्जी और डिवोरिंग पावर तीनों को एक्टिवेट करता है एंशिएंट यूनिवर्स फॉर्मेशन के अंदर। इनके मर्जिंग से फिर से भाई ग्रेइश ब्लैक कलर का ऑरा निकलता है और इस ऑरा से ये अपना great desolate imprisoning heavenly finger attack बनाता है। पहली बार इस अटैक को लिंगडोंग यूज कर रहा था, वो भी तीनों फोर्सेस के साथ, और इससे लिंगडोंग अच्छा खासा अपना ऑरा एग्जॉस्ट भी फील करता है। पर सामने वाला बंदा भी काफी टफ बंदा था। इस समय इस बैटल को देख करके कई सारे लोग तो पीछे हट गए थे। दोनों की ऑरा के कारण ये जो हॉल था उसके कई सारे पिलर्स इनमें क्रैक आने लगे थे। दोनों का अटैक फिलहाल एक दूसरे से टकरा रहे थे और इस समय दोनों कुछ कदम पीछे हट गए थे। और बड़ी बात यह थी इस अटैक के कारण लिंगडोंग को कुछ हुआ नहीं था। तो सभी लोग इस चीज से ज्यादा आश्चर्यचकित थे कि टियानजेन के अटैक को इस लिंगडोंग ने झेल लिया है। टियानजेन का भी अब जो चेहरा था थोड़ा सा डेंस हो चुका था। शुरुआत में जो काफी अपने को ये कूल दिखा रहा था, अब ये भी थोड़ा सा पैनिक हो गया था। लिंगडोंग इस समय टियानजेन से कहता है, एंशिएंट बैटल फील्ड में बहुत पावरफुल लोग हैं, तो किसी को इतना एरोगेंट नहीं होना चाहिए। क्या पता तुम कब किससे ज्यादा पावरफुल बंदे से टकरा जाओ। ये तुरंत ही पीछे पलटता है। अब तक लिटिल मार्टिन यानी ग्रैंडपा मार्टिन ने लाइफ एंड डेथ रिंग को कैसे रिजॉल्व करना है उसका तरीका ढूंढ लिया था। ग्रीन क्लॉथ मैन भी हैरान था कि लिंगडोंग कैसे इतना काम है। अब इधर टियानजेन कहता है, तुम कुछ अपने को ज्यादा समझ रहे हो, पर अब लिंगडोंग पीछे पलट चुका था, ये इसे देख भी नहीं रहा था। टियानजेन फिर से भगता है कि तुम क्या समझ रहे हो लियू भाई, अगर तुम्हारे बारे में सोचता है तो क्या मैं भी वैसा मान लूंगा। टियानजेन तुरंत ही एक पावरफुल पंच लिंगडोंग की तरफ लॉन्च करता है। इधर लिंगडोंग मुड़ के समसारा पिल को के ऊपर जो वो ring of fire and sorry life and death था उसे रिजॉल्व कर रहा था। इस अटैक को देखता है लिंगडोंग और तुरंत ही इशारों इशारों में जाओयान को कहता है और इस अटैक को झेलने के लिए जाओयान सामने आ जाता है। जाओयान भी इस समय कहता है, बिग ब्रदर आप बस समसारा पिल पर फोकस करो, बाकी मुझ पर छोड़ दो। जाओयान को देख करके टियानजेन हंसता है, इसे लगता है कि तुम मेरे सामने कैसे फाइट करोगे। लिटिल फ्लेम कुछ बोलता नहीं है, यह टियानजेन को घूर रहा था और इधर जायोयान ने अपने एक फीस से इसके अटैक को डिसॉल्व कर दिया था। जायोयान के हाथों में इसका मेटल रॉड भी था और ये टियानजेन पर एक के बाद एक अटैक करने लगता है। अब क्योंकि जायोयान एक बीस्ट है तो इसके अटैक के तरीके काफी ज्यादा फियर्स रहते हैं। टियानजेन भी एक बार को हैरान हो जाता है। ये अपने बॉडी को बचाने के लिए निर्वाणा गोल्डन बॉडी भी एक्टिवेट कर लेता है। पर इस समय टियानजेन कहता है, तुम्हारा ये जो डिफेंस है, सॉरी जो अटैक है, काफी पावरफुल है, पर तुम मेरे गोल्डन बॉडी बैरियर को ब्रेक नहीं कर पाओगे। ये सुनते ही जाओयान थोड़ा सा और ज्यादा एग्रेसिव हो जाता है। इसके बॉडी से भी एक ब्लैक ग्लो निकलता है और तुरंत ही ये टाइगन डेमन आर्मर बनाता है। और टियानजेन जब इस पर अपना अटैक किया था तो इस आर्मर पर इसका फिश टकराता है और आर्मर इतना खतरनाक था कि उसमें से शेर की सॉरी चीते की दहाड़ निकलती है और इस अटैक के कारण टियानजेन एक दो कदम पीछे हट जाता है। अब टियानजेन समझने लगा था कि ये बंदा जाओयान ये शायद लिंगडोंग से भी ज्यादा पावरफुल है। सभी लोग इस बैटल को देख करके हैरान थे। इधर टियानजेन और जायोयान इंटेंस बैटल में भिड़े हुए थे। वहीं लिंगडोंग उस ring of life and death को रिजॉल्व कर रहा था। दोनों इस समय एक दूसरे पर विसियसली अटैक कर रहे थे। टियानजेन क्योंकि ये काफी एरोगेंट था और इसका नाम भी ज्यादा था, तो अब ये पीछे हटने को नहीं देख रहा था। और वहीं जायोयान जिसके पास के डेविल टाइगर ट्राइब का ब्लड लाइन था, अब ये भी इस बैटल को जीतना चाहता था। और जायोयान अब कुछ ज्यादा ही एग्रेसिव हो जाता है। अब इसे ग्रैंडपा मार्टिन ने जो टेक्निक दिया था जिसे ये इनिशियल लेवल तक मास्टर कर चुका था, अब इसे ये यूज करता है heavenly devil god transformation, tiger road transformation. इस समय तुरंत इसके जो दोनों हाथ थे वो क्लॉ शेप में बदल जाते हैं और ये कई सारे स्ट्रेन सील्स बनाता है और एक खूंखार चीते के समान इस क्लॉ अटैक को टियानजेन की तरफ लॉन्च कर देता है। यह अटैक काफी पावरफुल था, अलग ही लेवल का इसमें से रिपल्स निकल रहे थे और ऑरा भी थोड़ी सी ब्लैकिश कलर की थी। टियानजेन भी जब इस अटैक को देखता है जो कि कहीं ज्यादा तेज था, इसकी आंखें एकदम बंद सी होने लगती हैं। अब इसका जो निर्वाणा गोल्डन बैरियर था उसमें भी इस अटैक के कारण क्रैक्स आने लगे थे और वहीं दूसरी तरफ इस मौके का फायदा उठा करके लिंगडोंग ने ring of life and death को पेनेट्रेट कर दिया था और उस मिस्टीरियस समसारा पिल्स को ये उठा चुका था। अब इस समय पिल रूम में उस प्रीवियस अटैक के कोलिजन के कारण कई सारे क्रैक्स हो चुके थे, कई सारे लोग तो इसमें से बाहर भी निकल गए थे और टियानजेन भी अपनी बॉडी को स्टेबलाइज कर रहा था क्योंकि इसका जो डिफेंस था वो जाओयान ने तोड़ दिया था और ये भी जाके जब इसका डिफेंस टूटा था तो उस पिलर से जाके टकरा गया था। इसकी भी हालत कोई खास अच्छी थी नहीं। और इस समय जब सभी लोग देखते हैं खास करके जाओयान को, तो उसकी बॉडी से एक ब्लैकिश फ्लेम बाहर निकल रहा था और सच में थोड़ा थोड़ा एक टाइगर जैसा फियर्स दिख रहा था। वैसे किसी को पता नहीं था कि ये सच में एक टाइगर है। और जाओयान इस समय अपने मेटल रॉड को लेकर के टियानजेन की तरफ बढ़ रहा था। ये देख करके टियानजेन कहता है, क्या तुम मरना चाहते हो? अब ये भी सोचने लगता है इन दोनों बंदों का बैकग्राउंड क्या है, इनका स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि टियानजेन ने भी अपने पूरे स्किल्स यूज़ नहीं किए थे, फिर भी जाओयान सच में कहीं पावरफुल था, खास करके इसका फिजिकल स्ट्रेंथ। अब जब इस समय सभी लोग शॉक्ड थे तभी सबकी नज़र लिंगडोंग पर जाती है। ये देखते कि वहाँ पर पिल है ही नहीं, खास करके वो ग्रीन क्लॉथ मैन, उसे भरोसा नहीं होता है क्योंकि समसारा पिल को निकालने के चक्कर में इसके हाथ को इसे काटना पड़ गया था। पर लिंगडोंग ने वो ring of life and death को ब्रेक कैसे किया किसी को समझ में नहीं आ रहा था। टियानजेन को भी लिंगडोंग इन सभी को शौक देख करके हंसता है और कहता है बस मैं लकी था। जाओयान भी जब देखता है लिंगडोंग कामयाब हो गया तब इसका जो फियर्सनेस था ये भी अब थोड़ा शांत हो जाता है। शुरू में लिंगडोंग को लगा था कि जाओयान बस ब्लॉक कर पाएगा टियानजेन को, पर इसने तो इसका बैरियर ही तोड़ दिया था। अब लिंगडोंग को भी समझ में आ रहा था कि जाओयान का स्ट्रेंथ बढ़ रहा है समय के साथ। अब टियानजेन कहता है, माना कि तुम्हें समसारा पिल मिल गया पर तुम यहाँ से बाहर नहीं जा पाओगे, अब मैं तुम्हें अपना एक्चुअल स्ट्रेंथ दिखाता हूँ। ये सुनकर के लिंगडोंग भी हंसता है और कहता है जरूर जरूर मैं भी देखना चाहता हूँ तुम्हारा जो नाम है फियर्स वुल्फ, तुम सच में क्या उतने ताकतवर हो? ये सुनकर के टियानजेन और ज़्यादा चौंक जाता है, गुस्सा इसका सातवें आसमान पर पहुंच जाता है, खास करके ये देख करके कि लिंगडोंग इससे बिल्कुल भी नहीं डर, डर रहा है। खास करके टियानजेन भी समझ गया था कि लिंगडोंग के साथ जाओयान भी है और ये इन दोनों से तो फाइट नहीं कर पाएगा। टियानजेन अब थोड़ा पीछे हटता है, ये कहता है लेकिन लिंगडोंग याद रखना ये मैटर इतना आसानी से सुलझने वाला नहीं है। उसके बाद टियानजेन यहाँ से बाहर निकल जाता है। टियानजेन को बाहर जाता देख बाकी भी जो लोग थे अब शांत हो जाते हैं कि जब टियानजेन जाओयान से फाइट नहीं कर पाया तो ये लोग क्या ही कर पाएंगे। अब लिंगडोंग ग्रीन क्लॉथ मैन की तरफ देखता है, वो बंदा भी अब थोड़ा सा कांपने लगा था, वो भी समझ चुका था, पर लिंगडोंग को भी अब किसी से फाइट नहीं करना था। ये जायोन से कहता है और यहाँ से निकलने लगता है और ये तुरंत ही इस पिल रूम से बाहर निकल जाता है। अब यहाँ पर जो भी लोग थे ये लोग भी अलग अलग पिल रूम में जाने लगते हैं और लिंगडोंग इस समय इस एंशिएंट ट्रेजर ट्रोव में कहीं भी रुकना भी नहीं चाहता था। ये सीधा यहाँ से बाहर निकल के वो जो आइलैंड था उसके डीपेस्ट पार्ट में जाना लगता है, जाने लगता है। अब लिंगडोंग जब आगे बढ़ रहा था तो ये ग्रैंडपा मार्टिन से कहता है, लिटिल मार्टिन तुमने जो समसारा पिल्स बोला था वो तो हमें मिल गया है, कब यूज़ करने वाले हो इसे? ये सुन करके ग्रैंडपा मार्टिन कहते हैं, फिलहाल ये जो एंशिएंट बैटल फील्ड का मैटर है वो समाप्त हो जाए, फिर अब मैं इसे यूज़ करूँगा, क्योंकि उसके लिए थोड़ा समय भी चाहिए और अच्छा स्पेस भी चाहिए। लिंगडोंग भी इसमें काफ़ी प्लीज था कि इसने ग्रैंडपा मार्टिन का जो सबसे बड़ा काम था वो कर दिया था। और इसमें लिटिल मार्टिन भी लिंगडोंग को थैंक यू बोलते हैं। पहली बार ऐसा हुआ था कि ग्रैंडपा मार्टिन किसी को थैंक यू बोल रहे थे। ये सुनकर के लिंगडोंग भी हंसता है, कहता है वैसे भी मैं तुम्हें इसलिए ठीक कर रहा हूँ क्योंकि तुम एक टॉप एक्सपर्ट हो ना तुम्हारे हिसाब से, तो फ्यूचर में तुम मेरी मदद करोगे। ये सुनते ही ग्रैंडपा मार्टिन कहते हैं, वेट करो बच्चे, जब मैं अपना पूरा स्ट्रेंथ रिकवर कर लूंगा ना तो इस दुनिया में कौन है जो तुम्हें बुली करेगा मेरे सामने। अब इस समय लिंगडोंग वो जो चार Mysterious Sect था उसकी तरफ बढ़ रहा था। अब जब लिंगडोंग आगे बढ़ता है तो अचानक से यहाँ पर जो कई सारे लोग खड़े थे उनमें से इसकी नज़र चीरते हुए एक बंदे पर पड़ती है जो कि एक पेड़ पर खड़ा था, और ये था लिन लांगटियन। इसे देखते ही लिंगडोंग का जो किलिंग, किलिंग इंटेंट था फिर से जागने लगता है और उधर लांगटियन कहता है तो हम फिर से मिल ही गए। लिंगडोंग भी इसमें रुक जाता है। दोनों एक दूसरे को मारना चाहते थे। ज़ाओयान भी इस समय लिंगडोंग के बाजू में खड़ा था। अब क्योंकि ये शुरू से लांगटियन को तो जानता ही था, उस समय लांगटियन लिंगडोंग को एक क्रेजी स्माइल दे रहा था, चेहरे पर इसके बिल्कुल भी डर नहीं था। लिंगडोंग भी हंसता है और कहता है मतलब इतने लंबे समय तक छिपने के बाद तुम फाइनली बाहर आ ही गए। ये सुनते ही लांगटियन कहता है तुम्हें भी मालूम है जब तक मैं कॉन्फिडेंट ना हूँ तब तक तुम्हारे सामने तो आऊंगा नहीं, और इस बार तुम्हें खुद पता चल जाएगा। लिंगडोंग भी कहता है मैं तुम्हें दोबारा मौका भागने का बिल्कुल भी नहीं दूंगा। ये सुनते ही लांगटियन कहता है ट्राई कर लो फिर। दोनों की शुरुआत में थोड़ी बहुत नोक झोंक चलती है। लांगटियन इसमें बोलता है मुझे मालूम है कि तुमने शीकुन जो कि डेविल क्लिफ एम्पायर का है उसे हरा दिया है, जो कि 2 स्टार निर्वाणा लेवल पर था, पर फिर भी तुम मेरा कुछ नहीं कर पाओगे। लांगटियान के भी बॉडी से एक गोल्डन ग्लो बाहर निकल रहा था और ये तुरंत एक पावरफुल पंच लिंगडोंग की तरफ लॉन्च कर देता है। लिंगडोंग तुरंत ही अपना एक मेंटल बैरियर बनाता है और इसके अटैक को ब्लॉक कर देता है। लांगटियान भी सरप्राइज नहीं होता है, इसने भी सुन रखा था कि लिंगडोंग भी समय काफी पावरफुल हो गया। अब इस सीन को देख करके लांगटियान कहता है फिर मैं तुम्हें अपना ट्रू टेक्निक दिखाता हूँ मार्शल आर्ट का। लांगटियान का जब ऑरा बढ़ना शुरू होता है लिंगडोंग देख के समझ जाता है कि इस बंदे को भी सोल मार्शल आर्ट मिल चुका है, पर यह भी थोड़ा सरप्राइज होता है कैसे ये इतना लकी हो गया। और इसमें लांगटियान खुद को काफी ऊपर बताने लगा था कि स्वर्ग भी मुझे सपोर्ट करता है, आज तुम मारे जाओगे। और इस टेक्निक का नाम था martial ancestor rotating heaven skill. ये पावर काफी तेजी से लिंगडोंग की तरफ बढ़ने लगता है। ये एक प्रकार का लाइट कर्टन अटैक था और इसमें इल्यूजनरी हैंड भी दिख रहा था। इसमें से जो प्रेशर था इतना ज्यादा था कि क्योंकि इस समय ये लोग जंगल में थे तो कई सारे पेड़ भी इस समय इस अटैक के कारण टूट जाते हैं। लिंगडोंग जब इस अटैक को देखता है तो इसको जो डाउट था ये कंफर्म हो जाता है, मतलब सच में इस बंदे के पास एक सोल मार्शल आर्ट है। ग्रैंडपा मार्टिन भी कहते हैं लगता है ये बंदा चैन से मरेगा भी नहीं। और इस टेक्निक को देखते ही लिंगडोंग समझ जाता है ये ग्राउंड मार्शल सेक्ट का सोल मार्शल आर्ट था। ग्राउंड मार्शल सेक्ट जिसका कि लोकेशन लिंगडोंग को मिला नहीं था। जो टॉप 5 प्रोटेक्टर क्लैन थे उनमें से ये फर्स्ट रैंक पर था और सेकंड रैंक पर ज-, जहां का इनहेरिटेंस लिंगडोंग को मिला था, 8 फिस्ट ऑरा वाला। अब लिंगडोंग भी अपने युवान पावर को मोबिलाइज करता है और एक के बाद एक इसके पांचों फिंगर्स स्पेस में फैलने लगते हैं। ये इसका अटैक था Great desolate imprisoning heavenly finger और पाँचों अटैक को ये मर्ज कर देता है। और तुरंत ये भी जैसे अटैक मर्ज होते हैं, ये भी एक सोल मार्शल आर्ट बन जाता है। लिंगडोंग भी समझ जाता है, मतलब इस बंदे के पास भी सोल मार्शल आर्ट है और इस अटैक को कहते हैं great desolate imprisoning heavenly hand, जो कि लिंगडोंग ने समय के साथ उन पाँचों फिंगर्स को मर्ज करना सीख लिया था। इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ वैसे। अब दोनों अटैक एक दूसरे की तरफ बढ़ते हैं। इसका heavenly finger hand attack space को चीरते हुए काफी तेजी से लांगटियान की तरफ बढ़ता है। दोनों अटैक एक दूसरे से उल्का पिंड के समान टकराते हैं। चारों तरफ एक टेरिफाइंग शॉक वेव फैलने लगता है। लांगटियान और भी ज्यादा युवान पावर अपने इस अटैक में यूज कर रहा था, क्योंकि ये लिंगडोंग की सोल मार्शल आर्ट से जो पावर फील कर रहा था, जो प्रेशर फील कर रहा था, ये इसके अटैक से ज्यादा था। और लांगटियान का अटैक थोड़ी ही समय में पूरी तरह से खत्म हो जाता है। सोल मार्शल आर्ट भी तीन लेवल में डिवाइडेड होता है, लो, मिडिल और हाई ग्रेड। और जो लिंगडोंग का great desolate imprisoning heavenly finger, जो कि अब हैंड बन चुका था पांचों फिंगर को मर्ज करने के बाद, ये एक हाई लेवल का सोल मार्शल आर्ट था, क्योंकि इसे the legendary great desolate emperor ने क्रिएट किया था। बहुत से लोग इस समय जो कि इस बैटल को दूर से देख रहे थे वो सोचने लगते हैं, क्योंकि लांगटियान ने जो अटैक यूज किया था वो ग्राउंड सेक्ट के लीडर का अटैक था और इसके बारे में सभी लोग जानते थे। पर लिंगडोंग ने जो अटैक यूज किया था वो किसका था, पर वो जिसका भी था, लिंगडोंग को तो वैसे पता था कि वो ग्रेट डेसोलेट एम्परर का है, पर इन लोगों के हिसाब से भी ये ज्यादा ही पावरफुल था। लांगटियान के इस, इस समय चेहरा उतर चुका था। अब इस समय लांगटियान के बॉडी में वो जो युवान सोल छिपा रहता है वो इससे कहता है, लिंगडोंग पीछे हटो, सॉरी लांगटियान, तुम इस बंदे को अभी नहीं हरा पाओगे, मौका मिलेगा तो हम बाद में हरा सकते हैं। लांगटियान इसे कहता है, आप मुझे थोड़े समय के लिए और दे दो, मैं इसे मारना चाहता हूँ। पर यह बंदा इसे मना करता है कि जो उस बंदे की बॉडी में है वो शायद कहीं ज़्यादा पावरफुल है। लांगटियान अपने हाथों को गुस्से में पीट रहा था, इसका इरादा नहीं था। छह महीने इसने खतरनाक ट्रेनिंग की थी और ये इस लेवल पर पहुंचा था, पर लिंगडोंग से आज भी ये जीत नहीं पा रहा था। और इसका जो युवान सोल था, इससे कहता है कि वो जो चार ग्रेट Mysterious Sect का इनहेरिटेंस है, अगर तुम्हें वो मिल गया तो तुम आराम से लिंगडोंग को मार सकते हो। लांगटियान को पीछे हटता देख लिंगडोंग कहता है, कहाँ जा रहे हो? और ये तुरंत ही कहता है, मैंने तुम्हें कहा था मैं तुम्हें दू, दू, दूसरा मौका भागने का नहीं दूंगा। लिंगडोंग तुरंत ही कहता है जायवान से, चलो इस समय इसको मारते हैं। पर तभी अचानक वो जो चार Mysterious Sect थे उनका जो स्पेस था वो क्रम्बल करने लगता है। अब लिंगडोंग भी समझ जाता है पहले इसे मारना जरूरी नहीं है, इनहेरिटेंस हासिल करना जरूरी है। तो ये लोग तुरंत ही उस एरिया की तरफ बढ़ जाते हैं और बहुत सारे लोग जो कि इस बैटल को देख रहे थे वो भी लोग उसी डायरेक्शन में मूव कर जाते हैं। लिंगडोंग उस डायरेक्शन में काफ़ी तेजी से मूव कर रहा था, पर वहाँ का स्पेस जब ये देखता है तो इसे थोड़ा सा डिस्टॉर्शन टाइप कुछ फील होता है। अलग ही लेवल का एनर्जी फ्लक्चुएशन उस साइड से आ रहा था। आगे में इसे एक एंशिएंट स्क्वायर नजर आता है और शायद ये वही जगह था जहाँ पर वो चारों ग्रेट Mysterious Sect थे। अब लिंगडोंग यहाँ पर पहुंच चुका था।
आते ही ये देखते हैं यहाँ पर बहुत सारे लोग पहले से खड़े थे और इनमें से कईयों को तो ये जानता भी था, जैसे कि एक था लियू बाई वगैरह का ग्रुप। लियू बाई जैसे ही लिंगडोंग को देखता है ये एक स्माइल देता है और इसके बगल में थोड़ी दूर पर ही वो फियर्स वुल्फ टियानसेन भी खड़ा था, जिससे कि थोड़ी देर से पहले ही लिंगडोंग का फाइट हुआ था। और इसके बगल में एक बंदा खड़ा था जिसके पास एक कुल्हाड़ी थी एक्स, और टियानसेन के राइट साइड में भी एक स्किनी मैन खड़ा था जो कि बीस्ट रोब पहने हुआ था। मतलब ये दोनों एक्स वाला बंदा और ये बीस्ट रोब वाला बंदा भी नॉर्थ वेस्टर्न रीजन के ओवरलॉर्ड थे, टियानजेन और लियू बाई के जैसे ही। अब जब लिंगडोंग इन्हें देख रहा था तो टियानजेन और ये दोनों बंदे भी इसे ही देख रहे थे। इन्हें पता चल गया था, टियानजेन ने इन्हें बता दिया था कि लिंगडोंग ने इसे समसारा पे लेने नहीं दिया था। और इसमें जब लांगटियान देखता है तो ये लिंगडोंग से दूर से ही कहता है मतलब तुम्हारे बहुत सारे दुश्मन हैं, अब तो मजा आएगा। अब इधर थोड़ी दूर पर यानसेन भी आ चुके थे ब्लैक रोब में। ये तुरंत ही कहते हैं तो तुमने शीकुन को भी हरा दिया और तुम्हारे पास एंशिएंट सीक्रेट की भी है, है ना? ये सुनते ही लिंगडोंग भी हैरान हो जाता है। शुरुआत में जब Lingdong half step nirvana level पर था तो इसे यानसेन मिला था। इसे देख करके लिंगडोंग भी एक बार को घबरा गया था, पर अब वैसी बात नहीं थी। और यानसेन भी इससे कैजुअली बात कर रहा था कि तुम्हारे पास अब तो दो दो एंशिएंट की है, क्योंकि एक तुम्हारे पास पहले से था और दूसरा तुमने शीकुन से शायद ले लिया है, तो ये लोग तुम्हें परेशान तो करेंगे। अब लिंगडोंग समझ जाता है कि ये इशारा किधर कर रहे हैं। यहाँ पर चार ग्रेट मिस्टीरियस सेक्ट है और टोटल चार की ही है, तो मतलब एक सेक्ट को खोलने के लिए एक चाबी लगेगा और अंदर वही जा सकता है जिसके पास चाबी होगा। लिंगडोंग को पूरा माजरा समझ में आ जाता है। इतना बोलने के यानसेन तुरंत ही एक ब्लैक शेडो टाइप बदल के स्पेस की तरफ आगे बढ़ जाता है। लियू बाई जैसे ही यानसेन को देखता है इसे पहचान जाता है और इसका नाम लेके बोलता है प्लूटो हैंड यानसेन, मुझे लगा नहीं था कि तुम भी यहाँ पर आओगे। लियू बाई के बगल में खड़ी जो लड़की रहती मू होंगलिंग, वो भी यानसेन को जानती थी और कहती ये बंदा थोड़ा टफ तो है। तभी लियू बाई हंसता है और कहता है यहाँ पर जो भी लोग आए हुए हैं सब ट्रबलसम ही है, पावरफुल ही है, पर सबसे बड़ा शौक तो ये है जो मू होंगलिंग कहती है कि ये मेरे सामने बंदा ये लिंगडोंग शुरुआत में जब ये मिला था तो ये मुझसे फाइट भी नहीं कर सकता था, पर अब देखो लियू बाई हंसता और कहता है ये लिंगडोंग इतना सिंपल बंदा है नहीं, अगर तुम कह सकती हो तो इस हंड्रेड एम्पायर वॉर का जो कि छः महीने बाद होने वाला है उसका रियल डार्क हॉर्स ये लिंगडोंग ही होगा। ये सुन करके मू होंगलिंग भी कहती है मतलब तुम इस बंदे के बारे में इतना ज़्यादा ऊपर तक सोचते हो। लियू बाई हंसता है कि अभी इसे बोलना टफ है, पर मुझे उम्मीद है इस बंदे से, क्योंकि लियू बाई वगैरह ये लोग सभी ये हाई ग्रेड एम्पायर के थे, पर एक बंदा जब लो ग्रेड एम्पायर से उठ के इतना ऊपर आता है तो बात तो बड़ी सच में थी। मू होंगलिंग भी इस समय थोड़ा सा अपने कर्व वगैरह को दिखाती है उसके बाद, इसके बाद से ये भी सहमत थी। अब ये जो डिस्टॉर्टेड स्पेस था इसमें ये सभी लोग एंटर करने लगते हैं, क्योंकि इसके आगे ही वो चार ग्रेट मिस्टीरियस सेक्ट है जो कि अब खुल रहा था इस स्पेस के कारण ही। अब जब लिंगडोंग देखता है ये सभी लोग इस स्पेस में एंटर कर रहे हैं तो ये भी अब आगे बढ़ जाता है। अब जैसे ये लोग इसके अंदर प्रवेश करते हैं यहाँ पर थोड़ा अलग ही लेवल का प्रेशर ये सभी फील कर रहे थे। अब अचानक से इस स्पेस से मानो टेलीपोर्ट होके ये लोग कहीं और आ चुके थे और इन्हें सामने में चार दरवाजे दिखते हैं ब्रॉन्ज कलर के, और मानो ये दरवाजे लंबे समय से यहाँ पर हों। और बड़ी बात ये थी कि ये चारों दरवाजे अलग अलग चारों मिस्टीरियस सेक्ट में जाते थे। कई लोग इन दरवाजों को घूर रहे थे। अब इनमें से एक बंदा अचानक से उस दरवाजे पर अटैक करता है, पर दरवाजे से एक पावरफुल फोर्स निकलता है, जिसके वजह से काफी दूर जाके गिरता है और खून की उल्टी इसकी शुरू हो जाती है। और मतलब सीधा सीधा ये था, लिंगडोंग समझ चुका था ये जो इन चारों दरवाजों को खोल पाएगा, मतलब एक एक दरवाजे को, उसे उसका इनहेरिटेंस मिलेगा। तभी पीछे से एक आवाज आती है। ये आवाज थी लिन लांगटियान की, और ये सबसे कहता है कि आपको भी जानना है कि इन ब्रॉन्ज डोर को खोलना कैसे है। लिंगडोंग समझ जाता है। लांगटियान सबको ज्ञान देने लगा था कि इन दरवाजों को आप कितना भी फोर्स यूज करो खोल नहीं सकते हो। इसको खोलने का एक ही तरीका है, वो है एंशिएंट कीज, जो कि चार ही हैं। लांगटियान स्माइल करता है और कहता है, और इस बंदे के पास लिंगडोंग की तरफ दो एंशिएंट कीज हैं, क्योंकि एक इसके पास पहले से था और दूसरा इसने शीकुन से हरा के प्राप्त किया है। लांगटियान इस समय हंस करके लियू बाई, टियानजेन और बाकी की तरफ देखता है। पर बड़ी बात यह थी कि लियू बाई भी हंस रहा था, क्योंकि इसके पास एक एंशिएंट की पहले से आ चुका था। इसने प्री हिस्टोरिक एम्पायर को हरा करके ये की हासिल कर लिया था। यानसेन के पास भी एक चाबी थी, इसने डेथ वैली एम्पायर को हरा करके ये चाबी हासिल कर लिया था। इन दोनों बंदों को शायद पहले से पता चल गया था कि यहाँ पर एंटर करना है तो चाबियों की जरूरत पड़ेगी। ये सुनकर के लांगटियान थोड़ा सा और भी ज्यादा निराश हो जाता है। पर अब लांगटियान लिंगडोंग की तरफ हंस रहा था कि इसके दुश्मन बहुत सारे लोग हैं तो इस पर अटैक तो करेंगे ही। टियानजेन इस समय लिनडोंग को घूर रहा था और इसके बगल में खड़ा वो एक्स वाला बंदा और वो बीस्ट रोब पहना हुआ बंदा, दोनों इस समय मतलब ये तीनों लिनडोंग को ही घूर रहे थे। और लांगटियान अब सोच रहा था कि इस बार लिंगडोंग कुछ भी यूज करे, ये तीनों बंदे बहुत पावरफुल हैं, थ्री स्टार निर्वाणा के आसपास पहुंच रहे हैं, इससे तो लिंगडोंग हरा नहीं सकेगा। अब कई लोग इस समय लिंगडोंग को घूर रहे थे कि लिंगडोंग का आज स्थिति अच्छा होने वाला नहीं है। लांगटियान इस समय काफी खुश था। बीस्ट रोब मैन इसमें लिंगडोंग से कहता है, अगर तुम्हारे पास दो चाबी एक मुझे दे दिए तो मैं तुम पर कोई अटैक नहीं करूंगा। इस बंदे का नाम था बीस्ट फीस्ट मू शाओ। लिंगडोंग ने जितना सोचा था आज इसके दुश्मन यहाँ पर बहुत सारे थे और चार ही लोग अंदर जा सकते हैं, दो चाबी इसके पास है। लिंगडोंग भी इस समय उस ब्रॉन्ज डोर्स की तरफ देखता है। अब लिंगडोंग के पास दो चॉइस था, एक या तो एक सीक्रेट की दे दे, पर दूसरा जो इसके पास चाबी होगा उसके लिए बाकी लोग इससे फाइट करेंगे। अगर मान लो इसने टियानजेन को दे दिया तो वो बीस्ट रोब वाला बंदा या फिर एक्स वाला बंदा है फिर इससे भिड़ेगा, और ये इसके लिए सही नहीं है। अब ये सो, कुछ सोचता है लिंगडोंग और स्माइल करता है और हंसता है और कहता है कि मैं, मैं मेरे साथ वैसे भी मेरा एक भाई है, और ये तुरंत ही दूसरी चाबी जाओयान को पकड़ा देता है। ये देख करके माओ शो थोड़ा गुस्सा हो जाता है और जब चाबी लिंगडोंग जाओयान को देता है तो कहता है अगर तुम अंदर जाना तो तुम्हारे लिए भी काफी अच्छा होगा, तुम्हें वहां पर इनहेरिटेंस मिल जाएगा और बहुत सारे ट्रेजर्स, और क्योंकि तुम मेरे भाई हो तो मैं दूसरे को क्यों दूं। ये सुन करके जाओयान भी थोड़ा सा चौंक जाता है, पर ये हाँ में सर हिला देता है। अब लिंगडोंग इन तीनों को देखता है और उधर लांगटियान इन तीनों को भड़का रहा था कि इस बंदे ने आपकी बात नहीं मानी है तो वेट क्यों करना, टियानजेन, माउसो और जियांगसान ये तीनों अब आगे बढ़ते हैं। नॉर्थ वेस्टर्न रीजन के ये चार ओवरलॉर्ड में से तीन थे और थ्री स्टार निर्वाणा के आसपास थे। इनके पास इतना दम तो था ही, तो सभी लोग अब समझ रहे थे कि लिंगडोंग अब मरने वाला है। ये तीनों अपनी ऑरा को रिलीज करते हैं। लिंगडोंग भी इनके युवान पावर से थोड़ा सा प्रेशर फील करता है। वहीं जाओयान भी अब तैयार था अपने मेटल रॉड को लेकर के। जाओयान इस समय टाइगर के समान दहाड़ रहा था और ये जैसे ही आगे बढ़ने वाला था लिंगडोंग इसे रोक देता है। इसे समझ में नहीं आता कि इसका भाई सोच क्या रहा है लिंगडोंग, पर ये उसकी बात मान लेता है और लिंगडोंग इन तीनों से कहता है कि तुम लोग ट्राई करके देख सकते हो। टियानजेन हंसता और कहता है तुम अपने आप को कुछ ज्यादा ही समझ रहे हो। दूर से लांग टियान इस समय काफी खुशी होके इस बैटल को देख रहा था। सभी की नजरें लियू बाई वगैरह पर थी। क्या ये लियू बाई लिंगडोंग की हेल्प करेगा? पर शायद ऐसा मुश्किल था। अब लिंगडोंग तुरंत ही अपने एंशिएंट हाल बर्ड को निकालता है और साथ में अपने बोन स्पीयर को भी निकालता है। दोनों को ये ग्राउंड में धंसा देता है और एक पावरफुल जो पाम अटैक होता है अपने हाल बर्ड यानी ड्रैगन वाले भाले पर करता है और उसमें से थोड़ा सा ब्लड बाहर निकल के आता है। मतलब ये जो हॉल बर्ड है जिसमें थोड़ा बहुत ड्रैगन स्पिरिट था, अब ये खत्म हो चुका था, ये नॉर्मल भाले जैसा बन चुका था। और इस ब्लड को निकाल करके लिंगडोंग तुरंत ही इसके अलावा वो जो डेमन ड्रैगन डॉग था उसके भी ब्लैक ब्लड को निकालता है। इन दोनों ब्लड लाइन को यूज करके ये एंशिएंट क्रोकोडाइल के सोल को जो कि बोन स्पीयर के अंदर है उसे बाहर बुलाना चाहता था, क्योंकि यही इसका ट्रम्प कार्ड था और इसी के मदद से ये इन तीनों को शायद हरा सकता था। इस समय एंशिएंट क्रोकोडाइल को बनाने के लिए स्पिरिचुअल सेक्रीफाइस यूज करता है और इन दोनों ब्लड को ये बोन स्पीयर पर डाल देता है। बोन स्पीयर से एक रेड लाइंस बाहर आने लगती है, मानो इसके ब्लड वेसल्स बनने लगे हो। ऑरा काफी तेजी से इंक्रीज करता है। ल्यू बाई हो या जो भी हो, ये भी हैरान हो जाते हैं इस सीन को देख करके कि ये बंदा कितना अंदर तक छिपा हुआ है, इसके पास इस लेवल का ट्रम्प कार्ड। टियानजेन का भी चेहरा उतर जाता है। इसे पता नहीं था कि लिंगडोंग कर क्या रहा है, पर इतना तो समझ में आ रहा था जो ऑरा निकल रही है वो काफी पावरफुल है और ये तुरंत एक फीस्ट अटैक लिंगडोंग की तरफ लॉन्च कर देता है। पर वहीं दूसरी तरफ जाओयान भी अपने ब्लैक रॉड से एक पावरफुल अटैक इसके फीस्ट की तरफ लॉन्च कर देता है और टियानजेन तुरंत ही अपने बाकी साथियों से भी कहता है तुम लोग जो सोच रहे हो ना ये बंदा ये इतना आसान नहीं है, जल्दी कुछ करो नहीं तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। और लांगटियान भी इनसे कहता है कि मूशो जियांगशन तुम्हें कुछ करना ही पड़ेगा, क्योंकि लिंगडोंग के बारे में सबसे ज्यादा समझ इसी को था। लांगटियान की बात सुनकर के मूशो और जियांगशान भी सोचने लगते हैं कि अगर ये चारों मिल के यानी लांगटियान को लेके फाइट करे तो शायद ये लिंगडोंग को मार दे, क्योंकि सबसे मेन काम था लिंगडोंग को पहले मारना। अब ये तीनों भी अपने पावरफुल अटैक लिंगडोंग की तरफ लॉन्च करते हैं। एक का अटैक का नाम था माउंटेन ब्रेकिंग ब्लेड, दूसरे का वाइल्ड लायन फिस्ट और वहीं साथ लांगटियान ने भी eight desolated emperor hand attack use किया था। अब इन तीनों के अटैक को देख करके जायोयान भी तैयार हो गया था। ये भी अपने हेवन डेविल गॉड ट्रांसफॉर्मेशन को यूज करता है और साथ में उसका अटैक टाइगर रोड ट्रांसफॉर्मेशन एक दहाड़ मारता है ये चीते वाली। इन तीनों के अटैक, क्योंकि इसने टियानजेन का अटैक को पहले ही ब्लॉक कर दिया था, ये एक साथ अपने इस टाइगर रोर से रोकने की कोशिश करता है, क्योंकि फिलहाल लिंगडोंग क्रोकोडाइल के सोल को बुलाने, बुलाने में लगा हुआ था। अब इन तीनों के अटैक जाओयान के अटैक से टकराते हैं। हालांकि जाओयान ने इन तीनों के अटैक को संभाल तो लिया था, पर ये थोड़ा सा पीछे हटने पर मजबूर हो जाता है और इसके बॉडी पर कुछ जख्म भी आ जाते हैं, ब्लड थोड़े बहुत बह रहे थे। अगर इसके पास हेवनली डेविल ट्राइब का ब्लड लाइन नहीं होता तो शायद ये इनके अटैक को झेल नहीं पाता, क्योंकि one v three, one v four का बैटल बहुत बड़ी बात होती है और वो बंदे जो आपसे ऊपर हों पावर लेवल में। टियानजिन भी अब इस मौके का फायदा उठाता है और ये काफी तेजी से आगे बढ़ने लगता है और इसके पीछे पीछे लांग टियान और वो दोनों भी, ये चारों अलग अलग डायरेक्शन से जाओयान पर अपने अटैक करने को तैयार हो गए थे। जाओयान भी एक ब्लैक लाइट से अपने बॉडी के आसपास एक टाइगर ब्लैक आर्मर बना लेता है और अपने मेटल रॉड को एक विंड मिल के समान नचाता है। बिल्कुल भी इनके अटैक से डर नहीं रहा था क्योंकि इसको मालूम था इसके बड़े भाई को थोड़े समय की जरूरत थी। हालांकि फिर से इनके अटैक को ये डिसॉल्व तो कर देता है, पर ये थोड़ा और ज्यादा इंजर्ड हो जाता है। हालांकि इनके अटैक से इंजर्ड तो हो रहा था, पर धीरे धीरे जायोयान और भी ज्यादा फियर्स होने लगा था, मानो एक वाइल्ड बीस्ट के ऑरा, जैसे कि चीते होते हैं नॉर्मली जब उन्हें चोट लगता था वो और ज्यादा खूंखार हो जाते हैं। इसकी आंखें लाल हो चुकी थी। अब इसकी बॉडी से खतरनाक लेवल का युवान पावर एक्सप्लोड करता है और इस समय ये लांगटियन और बाकी को देख करके स्माइल देता है, अपने खून को पोंछता है। अभी एक पावरफुल अटैक करने ही वाला था, तभी इसके कंधे पर एक हाथ पड़ता है और ये उसे रुकने को कहता है। ये था अपना लिंगडोंग कि हो गया, तुमने बहुत कर दिया है। जाओयान भी अब स्माइल करता है। अब ये लिंगडोंग के चेहरे की तरफ देखता है और जो लिंगडोंग के हाथों में जो बोन स्पीयर था पहले, जो कि नॉर्मली व्हाइट कलर का होता है, उसके आसपास एक रेड ऑरा इकट्ठा होने लगी थी। जाओयान भी अब एक चैन की सांस लेता है। टियानजेन की भी नजर जब हेवनली क्रोकोडाइल बोन स्पीयर पर पड़ती है, इसके होश उड़ जाते हैं, खास करके उस रेड ऑरा को देख करके। लिंगडोंग हंसता और कहता है, तुमने अटैक करके मेरे भाई पर काफी मजे किए, अब तैयार हो जाओ। लिंगडोंग के आंखों में भी अब किलिंग इंटेंट था, अब ये तुम्हारा टर्न होगा। लिंगडोंग तुरंत इस बोन स्पीयर को जमीन में गाड़ देता है और एक खतरनाक लेवल का रिपल चारों तरफ फैलने लगता है। अब जब इस रिपल को फील करते हैं लियू बाई यानसेन, इनके होश ही उड़ जाते हैं। टियानजिन वगैरह भी समझ जाते हैं। इनके दिल में भी एक दर्द सा आता है और ये काफी तेजी से अपने अपने अटैक तैयार करके लिंगडोंग की तरफ अलग अलग डायरेक्शन से बढ़ते हैं। तभी जब लिंगडोंग इन्हें देखता है तो कहता है, एंशिएंट हेवनली क्रोकोडाइल प्रकट हो जाओ। और जैसे ये बोलता है वो जो रेड लाइट निकलती है वो चारों तरफ फैलने लगती है और यहाँ पर मानो ज्वालामुखी सा कुछ फट गया हो नीचे से। और सभी की आंखें इसमें शॉक्ड थी कि एक रेड कलर के बीच में एक बंदा खड़ा था और इसका रिपल अलग ही लेवल पर था। इवन शायद निर्वाणा स्टेज के बंदे भी इसे देख करके खौफ खा जाए। लियू बाई और यान सेन अब इन्हें समझ में आता है कि ये बंदा बहुत ज्यादा ही खतरनाक है और इसके पास इस लेवल का ट्रम्प कार्ड और ये जो क्रोकोडाइल अभी प्रकट हुआ था इसकी आंखें देखकर ही कई सारों के तो पसीने छूटने लगे थे। और ये बंदा नॉर्मल नहीं था, इसकी हाइट भी सौ फीट की थी, बॉडी इस समय ब्लड पावर्ड ब्लडी कलर से कवर्ड था और ये नॉर्मल कोई क्रोकोडाइल नहीं था, ये एंशिएंट क्रोकोडाइल है। टियानजिन वगैरह तो पहले क्योंकि खून में सना हुआ था इसे पहचान नहीं पा रहे थे। जब थोड़ा बहुत यहाँ पर धुंध शांत होता है पसीने इनके भी छूटने लगे थे क्योंकि उस बंदे से, उस क्रोकोडाइल से जो फ्लक्चुएशन निकल रहे थे, शायद इन तीनों के पावर को मिलाकर भी थोड़ा ज्यादा ही होगा, चारों के पावर को मिलाकर भी। लांगटियान भी इसे समझ में नहीं आ रहा था। शुरुआत में इसे लग रहा था कि ये लिंगडोंग के बराबर हो चुका है, पर शायद इसकी गलत फहमी थी। टियानजेन, माओशो और जियांग शांतो अपने थूक को ही घोटने लगे थे। फाइनली लियू बाई भी रियलाइज करता है क्या ये सच में एंशिएंट हेवनली क्रोकोडाइल है। ये अपने आंखों को मलने लगा था। अब कुछ लोग समझ जाते हैं ये एंशिएंट हेवनली क्रोकोडाइल नहीं है बल्कि उसका सोल है, मतलब थोड़ा सा अंश ही है, पर यह भी काफी पावरफुल है। अगर सच में एंशिएंट हेवनली क्रोकोडाइल आ जाए तो ये लोग शायद अपने पैंट में ही सुसु मार दे। टियानजेन और बाकियों से लियू बाई हंस के कहते हैं, मैंने तुमको भी पहले ही कहा था, ये लिंगडोंग इतना सिंपल नहीं है। मुँह होंगलिंग भी हाँ में सर हिला रही थी, इसकी लाल नशीली आंखें लिंगडोंग को ही घूर रही थी। लिंगडोंग इनसे कहता है, अगर तुम लोगों का सरप्राइज होना खत्म हो गया हो तो आओ आगे और फाइट करो। अब इधर हेवनली क्रोकोडाइल अपने क्लॉ से टियानजेन के ग्रुप की तरफ एक पावरफुल रूथलेसली क्लॉ अटैक मार देता है और ये क्लॉ लाइट जो रहती है ब्लडी रे ऑफ लाइट में कन्वर्ट होती है और इन चारों की तरफ बढ़ने लगती है। अटैक इतना फास्ट था, तीनों और भी ज्यादा परेशान हो जाते हैं। चारों अपने युवान पावर को रिलीज करते हैं। गलती से मैं बार बार पता नहीं क्यों इस लांगटियन को भूल जाता हूँ। और कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई फीमेल कैरेक्टर कहाँ है, भाई मू होंगलिंग तो है ना, ये भी काफी सुंदर है, किंगजू के बाद तुम कह सकते हो। पर हाँ, जब लिंगडोंग आगे जाएगा तो इससे इसकी रियल वाइफ किंगजू के अलावा इसकी एक और वाइफ रहेगी तो वो मिलेगी। तो बस शांति से एपिसोड देखो, मजे करो। सभी अपने ऑरा को इकट्ठा कर रहे थे। लांगटियान भी इस समय 1 स्टार निर्वाणा लेवल पर था। ये भी गोल्डन बैरियर बना तो रहा था पर ये उतना पावरफुल था नहीं। इन चारों के बैरियर से क्रोकोडाइल का क्लॉ अटैक टकराता है और इन्हें काफी पीछे ठेल देता है। अब सभी का जो गोल्डन बैरियर रहता है कुछ एक सेकंड में ही इस क्लॉ अटैक के कारण टूट जाता है और ये चारों लोग अलग-अलग चट्टानों में जाके टकराते हैं। सभी की बॉडीज पे थोड़े बहुत स्कार्स तो आई गए थे। ये फोर्सफुली अपनी बॉडी को स्टेबलाइज करते हैं और फिर से खड़े होते हैं। फोर्सफुली स्टेबलाइज तो कर लिया पर खून की उल्टी करना तो बनता ही था। सभी के चेहरे उतर चुके थे। जो भी लोग यहाँ पर खड़े थे सभी अब शांत हो जाते हैं। और बड़ी बात यह थी सब हैरान थे। तीन बंदे तो ऐसे थे जो 3 स्टार निर्वाणा पर पहुंचने वाले थे, पर लिंगडोंग जो कि 1 स्टार निर्व-, निर्वाणा पर है, ये इन तीनों को डोमिनेट कर रहा था। और अगर समय मिले तो टियानजेन जैसे लोग जो निर्वाणा रैंकिंग होती है उसमें भी जा सकते थे। पर अफसोस इन चारों का ग्रुप लिंगडोंग के देख की तरफ देख करके ये भी शॉक्ड थे। लिंगडोंग इनसे कहता है, मैं तुम लोगों को मारना नहीं चाहता हूँ, अगर तुम लोग पीछे हट जाओ तो। टियानजेन कहता है कि मेरे लोग ग्रेट गान एम्पायर से हैं और तुम इतना एरोगेंट मत एक्ट करो। टियानजेन की जब सभी बात सुनते हैं, इन्हें लगा नहीं था कि टियानजेन ग्रेट गान एम्पायर से रिलेटेड होगा। सभी भी एक बार को शॉक्ड हो जाते हैं क्योंकि ग्रेट ग्रान एम्पायर एक सुपर एम्पायर है, हाई ग्रेड एम्पायर से ऊपर आते हैं ये लोग। लिंगडोंग फिर से कहता है, मैं बार बार नहीं कहूंगा, फिर मुझे मत बोलना। टियानजेन ये सुन करके इसके अंदर भी एक किलिंग इंटेंट फिर से जागता है। पर अब ये समझदार भी था कि अगर ये लिंगडोंग को ज्यादा परेशान किया तो लिंगडोंग इसे मार भी सकता है। टियानजेन कहता है, ठीक है लिंगडोंग, आज तो मैं हार मानता हूँ, पर दुनिया में कोई भी चीज़ स्थायी नहीं है और फ्यूचर में हम जरूर मिलेंगे। माओशो और जियांगशान भी ये बात मान चुके थे कि यहाँ पर रहना मतलब खतरे से खाली नहीं है। माओशो और जियांगशान तो ज्यादा कुछ कहते भी नहीं है और यहाँ से निकल जाते हैं, पर टियानजान थोड़ा ज्ञान दे के जाता है। अब ये देख करके लांगटियान भी कहता है कि लिंगडोंग याद रखना, तुम्हारे और मेरे बीच में भी अभी कुछ खत्म नहीं हुआ है। इसका चेहरा भी अगली था, पर इसे देखता ही जैसे लिंगडोंग कहता तुम कहाँ जा रहे हो, तुम्हें कब बोला मैंने जाने को, वो लोग जा सकते हैं पर तुम नहीं। लिंगडोंग के अंदर अभी भी एक किलिंग इंटेंट था। तो भाइयों स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल सुबह एक नए Video के साथ। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करो। 30 मिनट बोलते बोलते तो गला बैठ जाता है और आप लोग कहते हो 40 मिनट का Video. और हाँ छोड़ो ये बातें, टेलीग्राम और इंस्टा पे भी फॉलो कर लेना। शुभ रात्रि।